अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Hyderabadi Style kaddu ki kheer की रेसिपी। ये बहुत जल्दी बन जाती है। जब भी आपके घर में मेहमान आए तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा बर्तन ली हूँ और इसमें हम दूध डाल देंगे। तो दूध जो है मैं डेढ़ लीटर इस्तेमाल कर रही हूँ और ये दूध को हम पका लेंगे। जब एक बॉईल आ जाएगा उसमें हम ये कद्दूकस किया हुआ कद्दू को डाल देंगे, यानी कि दूधी को डाल देंगे। और ये आधा कप साबूदाना है, ये मैंने आधा घंटा पहले भिगो के रखी, ये भी डाल देंगे। तो दोनों को हम अच्छे से पका लेंगे और थोड़ा सा दूध जो है रिड्यूस हो जाएगा, तब तक हम इसको पका लेंगे। तो उसके बाद हम पाव किलो के करीब खोया डाल देंगे, ग्रेट करके डाल देंगे। और अब शक्कर भी डाल देंगे। तो शक्कर आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिए। मैंने यहाँ पे एक कप शक्कर ली हूँ। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर। और ये सब डालने के बाद अच्छे से इसको मिक्स करते रहेंगे कंटिन्यू। और यहाँ पे मैं कुछ ड्राई फ्रूट्स ली हूँ, ये बादाम, पिस्ता और काजू। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसको ब्लेंडर में डाल के इसको थोड़ा सा ब्लेंड कर लूँगी। एकदम पाउडर नहीं बनाना है, हल्का सा इसको हम एक से दो बार इसको चलाएंगे बस। तो हमारी खीर जो है अभी रेडी हो चुकी है। अब इसमें मैं ग्रीन कलर डालूँगी। तो अगर आपको डालना है तो आप डालिए, नहीं डालना है तो कोई बात नहीं, लेकिन इससे जो है इसका Kaddu ki kheer का जो है कलर अच्छा आता है और यही होता है। और इसमें हमने जो काजू बादाम जो पीसे थे वो भी डाल देंगे। और ये खीर जो है बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। तो आप लोग भी इसे ज़रूर ट्राई करें। और इसको हम ठंडी ठंडी ही सर्व करेंगे। तो Kaddu ki kheer बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।